कपड़े के बिज़नेस को करें तो सही, लेकिन कपड़े के बिज़नेस में कमाई कितनी है? लगाई हुई इनकम का चार गुना पैसा लगा वापस वसूल कर सकते हैं। मैं आप लोगों को बताता हूं, एवरेज कम से कम पंद्रह परसेंट बीस परसेंट की कमाई कोई नहीं रोक सकता है। नमस्कार दोस्तों, मैं अजय अजमेरा, Ajmera Fashion Surat से सुबह सुबह की इस मंगल वेला में फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Ajmera Fashion में। दोस्तों, जो पहले से जुड़े हुए हैं वो जानते हैं, और जो नए जुड़े हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो को देख रहे हैं, उन लोगों को जानकारी दे दूं, Ajmera fashion one stop destination है, जहां पे कपड़े की सारी वेराइटीज, सारी varieties in the sense sari, kurti, leggings, petticoat, blouse, fall, men's wear, kids wear, सभी वेराइटीज आपको मिल जाती है एक ही छत के नीचे। दोस्तों, मैं वीडियोस के जरिए आप लोगों के जो कमेंट्स आते हैं, मैं उनका जवाब वीडियो के माध्यम से आप लोगों को देते रहता हूं। अभी पिछले दिनों जो सबसे ज़्यादा कमेंट आए हैं वो ये आए हैं कि भाई सर, कपड़े के बिज़नेस को करें तो सही, लेकिन कपड़े के बिज़नेस में कमाई कितनी है, कितना कमा सकते हैं अगर मैं लाख रुपए लगाऊं या दो लाख रुपए लगाऊं या पचास हज़ार रुपए लगाऊं। तो दोस्तों, कपड़े के बिज़नेस में कमाई बहुत अच्छी है। मैं आप लोगों को एक जानकारी देना चाहता हूं कि आप अगर लाख रुपया लगाते हैं, कल का ही एक एग्जाम्पल मैं बताता हूं। एक लेडीज़ हमारे यहाँ से पिछले डेढ़ महीने पहले, सवा महीना करीब हुआ होगा, एक, एक सवा महीना हुआ होगा उसको, एक महीने पहले माल लेके गई। पंद्रह दिन, सात, दस से पंद्रह दिन उसका माल उसको मिलने में लगा। लाख रुपए का माल लेके गई थी वो, और लाख रुपए का माल लेके बेच के वापस आई हमारे पास में। बोली सर मैं लाख रुपए का माल ले गई थी, लेकिन एक ही शादी वाला मेरे यहाँ से पूरा का पूरा माल ले गया और मेरे को अब दूसरा माल चाहिए। तो दोस्तों, आप कैलकुलेशन करके देखिए कि कितना उसको पैसा बचा होगा। एक लेडीज जो घर से बिजनेस करती है वो 20 से 25% ऐड करके हमारे प्रोडक्ट के अंदर जोड़ के बेचती है कपड़ा। तो 20 से 25% अगर उस लेडीज ने जोड़ा है तो पच्चीस हजार रुपये घर बैठे उसकी कमाई हो गई है। उसके कोई खर्चे नहीं है, एक्स्ट्रा कोई खर्चा नहीं है, जीएसटी लगा है, भाड़ा लगा है, 25% फिर भी अगर बच गया तो बहुत अच्छी कमाई होती है। फिर वो दोबारा मेरे पास लेने आ गई है। अगर साल के अंत में आप इस तरीके के 12-15 रोटेशन कर लेते हैं तो आप अपनी लगाई हुई इनकम का 4 गुना पैसा लगा वापस वसूल कर सकते हैं। अब इसके अंदर दोस्तों ऐसा भी होता है कि भाई अभी एक बार ले गई, बेच लिया, लेकिन हो सकता है कि दोबारा में माल उतना जल्दी फास्ट ना बिके, तो भी मैं आप लोगों को बताता हूँ, एवरेज कम से कम 15% 20% की कमाई कोई नहीं रोक सकता है अगर कोई घर से बिज़नेस करता है तो। और अगर शोरूम की अगर मैं बात करूँ, किसी ने अच्छा शोरूम बना रखा है और वो डायरेक्ट Surat से कपड़ा खरीदता है तो उसकी कमाई की तो कोई सीमा ही नहीं है। उसमें प्रोडक्ट के ऊपर भी डिपेंड आ जाता है कि प्रोडक्ट कौन सा है। लहंगे वगैरह के अंदर तो तीन सौ, तीन सौ परसेंट, चार सौ, चार सौ परसेंट का मार्जिन रहता है। और अगर किड्स वियर की बात करूँ तो उसके अंदर भी दो सौ, तीन सौ परसेंट तक का मार्जिन रहता है। साड़ी वगैरह में जैसा मैंने बताया 50%, 100% डिपेंड करता है प्रोडक्ट के ऊपर। तो कमाई बहुत अच्छी कमाई है, एवरेज कमाई बहुत बढ़िया है। कभी कपड़ा फास्ट बिकता है, कभी कपड़ा थोड़ा स्लो बिकता है, लेकिन कपड़े की एक खास बात है Surat के कपड़े की कि ये आज नहीं बिका है तो कल बिक ही जाना है। कहते हैं Surat का जना और नहीं, Surat का बुना और बकरी का जना कब तक खैर मनाएगा, उसको बिकना तो है ही है। तो ये एक कहावत है, कपड़ा खराब नहीं होता है, कोई एक्सपायरी इसकी नहीं है। तो आज जो नहीं बिका है वो 10 दिन बाद, 15 दिन बाद या महीने भर बाद वापस सीजन आती है तो उस समय कपड़ा बिक जाएगा। तो कमाई का तो कोई अ, अ, रोक ही नहीं सकता है, कमाई तो होनी ही होनी है। पर सवाल ये आया था कि मैं लाख रुपए लगाऊँ तो कितना कमा सकता हूँ, तो डिपेंड करता है कि आप अ, कितना कपड़ा बेचते हैं, उसका परसेंटेज आपको पता लगता है कि इतना मैंने कपड़ा बेचा है तो मेरे को इतना परसेंट मार्जिन हुआ होगा। 2 लाख रुपए का आप कपड़ा बेचते हैं और आपने 25% से कमाई करके बेचा है उसको, तो आपके 50,000 रुपए आपके हो गए, कोई नहीं रोक सकता है। दोस्तों ये तो हो गई रिटेलर की बात। अब अगर आप होलसेलर के यहाँ आते हैं तो होलसेलर का मार्जिन थोड़ा कम रहता है, लेकिन रोटेशन बहुत फास्ट होता है। कई होलसेलर मैंने ऐसे देखे हैं जो होलसेल तो करते ही करते हैं, साथ में रिटेलिंग भी करते हैं। तो रिटेलिंग में वो अच्छा मार्जिन रखते हैं, कस्टमर देख करके भी वो अपने हिसाब से रेट वगैरह लगा देते हैं रिटेल के हिसाब से। और अगर होलसेलिंग करते हैं, सेट टू सेट कपड़ा बेचते हैं, तो उनका मार्जिन नॉमिनल रहता है, टेन परसेंट, फिफ्टीन परसेंट तक मार्जिन उनका रहता है, लेकिन कपड़ा बहुत फास्ट और रोटेशन के अंदर घूमता है। तो ये एक हो गया होलसेलर का मार्जिन। होलसेलर के बाद आते हैं आप Manufacturer के ऊपर, जैसा कि हम हैं। एक Manufacturer का मार्जिन बहुत नॉमिनल रहता है, लेकिन बल्क प्रोडक्शन घूमता है, क्योंकि जितना माल बनता है उसका बिकना बहुत ज़रूरी होता है। कपड़ा बल्क हम लोग रोटेशन करते हैं, इसके लिए कमाई बैठ पाती है। कपड़ा रोक नहीं सकते हैं हम, रोज डिज़ाइन नई आती है और नया सेल होता है, तो हम लोगों का मार्जिन जो रहता है कम रहता है। तो अगर आप भी Manufacturer के बतौर काम करना चाहते हैं तो आप भी कर सकते हैं।
देखिए, आजकल तो रेडीमेड कपड़ों का ज़माना है। अगर Manufacturer के बतौर आप काम करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कपड़ा ले जाके, क्लॉथ ले जाके अपने यहाँ स्टिच मशीन लगा के, सिलाई मशीन, सादी सिलाई मशीन आती है, वो भी आप बनकर एक अपने नाम से, अपने ब्रांड से Manufacturer बन सकते हैं और उसमें भी कमाई कर सकते हैं। लेकिन Manufacturer की कमाई आप ये समझिए 10% से ज़्यादा नहीं हो सकती है, क्योंकि प्रोडक्शन बहुत बल्क और फास्ट घूमता है। तो ये एक मैंने जो आज वीडियो बनाया है वो आपको बताया है कि मुनाफा कपड़े के बिज़नेस के अंदर कितना होता है, और मुनाफा है ये तयशुदा बात है। बाकी किसी भी और बिज़नेस की तुलना में कपड़े के बिज़नेस के अंदर मुनाफा अच्छा होता है, घाटा होने का तो कोई चांस है ही नहीं दोस्तों। तो अगर आप भी ऐसे किसी बिज़नेस को करना चाहते हैं, शायद करना चाहते हैं इसीलिए अभी तक इस वीडियो को आप देख रहे हैं, तो अगर कुछ भी ऐसा मन में है तो नंबर दिया हुआ है, कॉल कीजिए हमारी टीम को, आपको पूरी तरीके से गाइड किया जाएगा कि किस तरीके से आप इस बिज़नेस से जुड़ सकते हैं और आप भी अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। घर बैठे करना चाहते हैं घर पे कर सकते हैं, दुकान करना चाहते हैं दुकान कर सकते हैं, अच्छा शोरूम बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं, होलसेल का करना चाहते हैं होलसेल का कर सकते हैं, या बनना चाहते हैं Manufacturer तो वो भी बन सकते हैं। तो स्वागत है आपका कपड़े के इस फील्ड के अंदर। अगर कुछ भी आपका मन बनता है तो कॉल कर दीजिए, हमारी टीम आपको पूरी तरीके से गाइड करेगी। और अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए उन लोगों तक जो कपड़े के बिज़नेस के बारे में कोई जानकारी चाहते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। इस तरीके की जानकारी आपको रेगुलर मिलती रहे इसके लिए सब्सक्राइब बटन जरूर दबा दीजिएगा और सबसे पहले जानकारी आपको मिले इसके लिए बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आपका दिन शुभ हो, मंगल हो, इसी मंगल कामना के साथ आज के इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।